लगे और पर डे सौ डॉलर कमाने लगे और ज़िंदगी को मज़े से जीने लगे। लेकिन माय डियर फ्रेंड्स, इनमें एक दो, दोस्त था, वो था Pablo. Like all of you, आप ही की तरह, जो बाल्टियाँ ला लाकर पूरी ज़िंदगी काम नहीं करना चाहता था। इसके मन में एक विचार आया, यार हम कब तक बाल्टियाँ ढोते रहेंगे, कब तक हमारी शारीरिक क्षमता भी कम होगी, क्यों ना कोई तरीका निकाला जाए। और एक दिन रात को इसके दिमाग में एक विचार आया कि यार नदी से हम, मैं पाइपलाइन भी तो बिछा सकता हूँ टैंक तक। और ये एक्साइटेड हुआ, सुबह उठते ही इसने अपने दोस्त ब्रूनो से बात की कि यार हम ऐसा ऐसा करते हैं, पाइपलाइन बिछाते हैं और पानी आता रहेगा। लेकिन दोस्त पेप ब्रूनो था जो ये बाल्टी लेके खड़ा हुआ है, इसका चेहरा आप जरा ध्यान से देखिएगा कितना उदास सा है, और नीचे ब्रूनो स्माइल करके <laughs> पाइपलाइन का काम कर रहा है। जब इसने ब्रूनो को बताया, ब्रूनो को बताया तो वो, वो रूढ़िवादी विचारधारा का, तो वो बोला यार ये पाइपलाइन क्या होती है, हमने तो कभी नहीं सुना पाइपलाइन, और ऐसा तो नहीं होता, चल अपनी बाल्टी उठाते हैं और अपना काम करते हैं। वो बाल्टी उठा के काम करने लगा। लेकिन ब्रूनो के दिमाग में, पेब्लो के दिमाग में ये विचार बहुत ही गहनता के साथ बस गया था। वो बाल्टियाँ भी ला रहा था और धीरे-धीरे पाइपलाइन बनाने का काम कर रहा था। पाइपलाइन बनाने में दो साल का समय लगा, लेकिन माय डियर फ्रेंड्स, दो साल के बाद होता है चमत्कार। दो साल के बाद देखने को मिलता है कि पेब्लो एक भी बाल्टी नहीं ला रहा था, पाइपलाइन से कंटिन्यूली, कंटिन्यूअसली पानी टैंक में आ रहा था। पेब ब्रूनो बाल्टियाँ ला लाकर थक गया था। दो साल में उसकी शारीरिक कंडीशन, क्षमता बहुत वीक हो गई थी। वो दस पंद्रह बाल्टियाँ ही पूरे दिन में ला पाता था, लेकिन वो एक भी बाल्टी पेब्लो नहीं लाता था और बहुत ज्यादा पैसा बनाता था। कारण पाइपलाइन, राइट। दोस्तों इसी तरह जब हम onpassive में काम कर रहे थे या अभी भी काम कर रहे हैं, हमने बहुत सारे लोगों को बताया कि onpassive एक ऐसा सिस्टम है, यहाँ पर ऑटोमेशन है, आप इन करेंगे तो विन करेंगे। लेकिन पेब्लो ब्रूनो की तरह बहुत सारे आपके साथी हो सकता है जिन्होंने रूढ़िवादी विचारधारा के ऊपर सोच बनाकर आपको ये कहा हो, अरे ऐसा होता है क्या, ये ऐसा कुछ नहीं होता, ये सब लूट के भाग जाएँगे, हमने तो कभी नहीं सुना कि बिना कुछ किए कहीं कुछ मिलता है क्या। और वो लोग, जो लोग अडिग रहे अपने विचारों पर, अपनी सोच पर, वो आगे बढ़ते चले गए और आप जैसे प्राउड फाउंडर बन गए। और जो लोग नहीं सोच पाए वो, और अभी भी फाउंडर बनने के बाद भी बहुत सारे लोग रिफंड ले पाए, क्योंकि वो ब्रूनो जैसी विचारधारा और सोच में ही अपने आप को कुंठित कर पाए। तो दोस्तों, क्या आपके जानकारी में, क्या आपके सर्कल में, क्या आपके रिश्तेदारी में जो लोग आज onpassive में नहीं आ पाए हैं, क्या वो लोग भविष्य में जब आपके जीवन स्तर को इस लेवल पर बदलते हुए देखेंगे तो क्या वो अट्रैक्ट नहीं होंगे?
डेफिनेटली अट्रैक्ट होने जा रहे हैं माय डियर फ्रेंड्स और पूरी दुनिया पाइपलाइन पे काम करने वाली है। जब कैश फ्लो की पाइपलाइन आपके घर में onpassive की वजह से लगने वाले लग चुकी है और जब उससे अभी वो टैप ओपन नहीं हुआ है, जैसे ही वो जब टैप ओपन होगा और जब वो कैश फ्लो आएगा तो पूरी दुनिया को ये onpassive की तरफ अट्रैक्ट करने वाला है माय डियर फ्रेंड्स। चलिए नेक्स्ट स्लाइड में हम जानते हैं कि onpassive क्यों अट्रैक्ट करेगा पूरी दुनिया को, राइट? बिकॉज आपको onpassive एक ऐसी क्षमताओं के साथ तैयार कर रहा है जिसकी वजह से हम अपनी कमिंग जनरेशन के लिए लीगेसी छोड़कर जा सकते हैं। संपदा, शोहरत, है ना, साम्राज्य जिसे हम कह सकते हैं, वो छोड़कर जा सकते हैं। लेकिन क्या अगर हम onpassive से अलग हटके देखें तो हम अपने आप को कहाँ देख पा रहे हैं, लेकिन जैसे ही हम onpassive के साथ जोड़कर देखते हैं तो आज वो क्षमताओं का विकास हमारे अंदर होता हुआ नजर आ रहा है, जिसकी वजह से हम ये सोच और समझ पा सकते हैं, ये कल्पना कर सकते हैं कि हम आने वाली जनरेशन को अपने इस onpassive की वजह से कितनी बड़ी शोहरत और सौगात देकर जा सकते हैं। अगर इसका उदाहरण देखें, आपने धीरू भाई अंबानी जी को देखा होगा, उन्होंने किस तरह से बहुत ही कम समय में अपनी महत्वाकांक्षा के अनुसार इतना बड़ा रिलायंस इंडस्ट्री जैसा साम्राज्य खड़ा कर दिया। और वो जब इस दुनिया से गए तो क्या उनके बच्चों को अपने कैरियर के लिए सोचना पड़ा? नो माय डियर फ्रेंड्स, वो उनको वो सौगात के रूप में पूरा का पूरा एम्पायर मिल गया। और इसी तरह जब हम आज onpassive की बात करते हैं, onpassive आईटी कंपनी है, इंटरनेट का बिजनेस कर रहे हैं, हम इसके प्राउड फाउंडर मेंबर और ब्रांड एम्बेसडर हैं, राइट। और पूरी दुनिया पर जब तक इंटरनेट व्याप्त रहेगा, और ये कब तक रहेगा इसे आप और हम कभी नहीं बता सकते क्योंकि ये अनलिमिटेड रहने वाला है, राइट। तो तब तक onpassive काम करेगा और आपको वो सारी सुविधाओं का लाभ मिलता रहेगा जिसको आप अपने आने वाली जनरेशन को भी ट्रांसफर कर सकते हैं। और ये बात दुनिया को अट्रैक्ट करने वाली। onpassive इसलिए भी अट्रैक्ट करने जा रहा है बिकॉज यहां onpassive एक, एक आम आदमी को एक रियोन्ड फिगर में कन्वर्ट कर रहा है। रियोन्ड फिगर मतलब मींस प्रसिद्ध व्यक्तित्व, और दूसरे लोगों के लिए उदाहरण भी पेश कर रहा है। आज onpassive के अंदर बहुत सारे ऐसे लोगों को पूरी दुनिया जान गई जिनको हो सकता था चंद लोग जानते हो या कुछ लोग जानते हो, लेकिन onpassive के साथ वो डेडिकेटली काम कर रहे हैं तो आज पूरी दुनिया में उनका नाम है, पूरी दुनिया उनको पहचान बना रहे, पहचान बना चुके हैं।
और हर व्यक्ति प्रसिद्धि चाहता है, हर व्यक्ति प्रसिद्धि प्राप्त करना चाहता है। और onpassive जैसे बेहतरीन सिस्टम में जिसमें आकर आप ग्लोबली अपने आप को रिकॉग्नाइज करवा सकते हैं अपनी लगन, अपनी मेहनत से, अपनी ईमानदारी के साथ, तो डेफिनेटली ये बात भी पूरी दुनिया को अट्रैक्ट करने वाली है दोस्तों। राइट, वाओ, पूरी दुनिया इसलिए भी अट्रैक्ट होने जा रही है बिकॉज के यहाँ पर जो चैरिटी का की गंगा जो बहने वाली है, जो दूसरे लोगों की मदद करने का जो नजरिया डेवलप हो रहा है और पे बैक टू सोसाइटी की थीम पर जो लोग काम करना चाहते हैं, वो लोग डेफिनेटली इंटरनेट onpassive की तरफ अट्रैक्ट होने वाले हैं। क्योंकि दोस्त चैरिटी बहुत लोग करना चाहते हैं और आपने देखा होगा कोरोना काल के अंदर बहुत सारे लोगों ने अपनी क्षमताओं से बढ़कर भी लोगों की मदद करी, चैरिटी दान किया, लोगों को खाने पीने का सामान दान किया और भी बहुत सारी चीजें। दूसरे लोगों की मदद करना गीता में भी श्री कृष्ण भगवान जी ने कहा है, दूसरे लोगों की मदद करना या ऐसा इसको ऐसे कहें कि जरूरतमंद लोगों की मदद करना अपने जीवन को सार्थक बनाने का, सरल बनाने का सबसे आसान उपाय है। और पे बैक टू सोसाइटी की जब हम बात करते हैं दोस्त, तो आज हम जिस भी लेवल पर हैं, हम जिस भी स्तर पर अपने आप को देख पा रहे हैं, तो क्या वो हम हमारी अकेले की वजह से हम वहां पर पहुंचे हैं? नो। समाज के बहुत सारे लोगों के डायरेक्ट और इनडायरेक्ट हेल्प की वजह से ही तो हम आज जो हैं। कभी हम स्कूल में पढ़े तो हमारे किसी टीचर ने हमारे को पढ़ाया होगा, वो स्कूल किसी मजदूर ने बनाया होगा। उसके बाद हमने जीवन में और बहुत सारे जो काम किए उसमें बहुत सारे लोगों की मदद मिली होगी। लेकिन क्या आज हम इस समाज को अपनी तरफ से कुछ दे पा रहे हैं? क्या देना चाहते हैं सभी लोग, लेकिन आज हमारे अंदर वो क्षमताएं नहीं हैं। आज हम केवल अपनी दाल रोटी के बारे में सोचते हैं, आज हम केवल अपने परिवार, अपने बच्चों के भविष्य के बारे में, उनके निर्माण के बारे में इतने बिजी और इत-, उनके बारे में ही सोचते हैं कि हम चाहते हुए भी दूसरे लोगों की मदद नहीं कर पाते हैं। लेकिन my dear friends, onpassive हमारे अंदर उन क्षमताओं का विकास करने जा रहा है, उन वो, वो पावर और वो स्ट्रेंथ हमारे अंदर डेवलप करने जा रहा है।